हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। तो यहाँ पे आज हम बनाने वाले हैं खीर। तो खीर बनाने के लिए यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मैंने लगभग डेढ़ सौ ग्राम यानी एक छोटा कप चावल को फूलने के लिए पानी में डाल दिया है। अब दूध को अच्छे से, आधा लीटर दूध को अच्छे से बॉईल कर लेंगे और जब इसमें उबाल आ जाएगा तब इसमें हम चावल डालेंगे। तो सबसे पहले चावल के पानी को इस तरीके से छान कर इसे बस दो मिनट के लिए इस तरीके से रखना है। जैसे ही हमारे दूध में उबाल आ जाएगा तो हम चावल को दूध में डाल देंगे। तो यहाँ पे हमारा खीर बनना स्टार्ट हो गया है। मैंने चावल को यहाँ पे डाल दिया है और जब ये आधा से ज़्यादा कुक होने लगेगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे बहुत ही इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट जो कि है ये छोटी इलायची एंड दो काली मिर्च। तो इसे हम अच्छे से बुक कर एक इसका पाउडर बना लेंगे। तो चलिए इसे पहले बुक लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसे बुक लेंगे, इस तरीके से पाउडर बना लेंगे और थोड़ा सा किशमिश ले लेंगे। अगर आप अभी डालना चाहते हैं तो अदरवाइज़ आप एंड में इसे डाल सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए चावल हमारा आधा से ज़्यादा कुक हो गया है। तो यहाँ पे हम पाउडर वो डाल देंगे जो हमने बुक कर रखा हुआ है और इसे अच्छे से मिक्स करके पकने देंगे। तो चावल जब तक हमारा थोड़ा थोड़ा टूटने लगेगा तब तक हमें खीर को पकाना है। जब तक दूध हमारी थोड़ी गाढ़ी होने लगे, ये देखिए हमारा दूध गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है और चावल भी अच्छे से कुक हो रहा है। थोड़ी देर और ये कुक होगा, फिर हमारा खीर Tasty सा खीर बनके बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो चलिए इसे थोड़ी देर और पकने देते हैं। तो यहाँ पे हमारा अच्छे से खीर बन गया है। अब इसमें डालेंगे चीनी। तो इस वाले करछुल से मैंने डेढ़ करछुल चीनी डाला है। चीनी आप अपने अनुसार डाल सकते हैं, आपको जितना मीठा पसंद है। और इसे डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए सबसे पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे खीर हमारा मिक्स हो गया है और ये देखिए कितना Tasty लग रहा है। अब चलते हैं इसे सर्व करने के लिए। तो चलिए इसे प्लेट में डेकोरेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा Tasty सा खीर बन के रेडी है। तो I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। पसंद आई हो तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई और अच्छी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।